I welcome you all my dear students to my channel Ingenious Study. आज हम पढ़ेंगे क्लास सिक्स की रत्न सागर पब्लिकेशन की Focus English बुक का चैप्टर नंबर टू, जिसका नाम है One Stormy Night. स्टॉर्म का मतलब क्या होता है? तूफान। स्टॉर्मी मतलब होता है तूफानी, नाइट यानी कि रात, एक तूफानी रात, One Stormy Night. ओके, ठीक है, देख लेते हैं एक एक वर्ड का मीनिंग बता, बताते हुए आपको मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं। ये स्टोरी किसने लिखी है? By Viswajita Das. Viswajit Das Jeet ji author है इस स्टोरी के, ठीक है, उन्होंने इसे लिखा है। वो क्या बता रहे हैं? There was a bitter storm. There was a bitter storm का मतलब क्या था? एक बहुत ही तेज तूफान था। रेजिंग, कैसा तूफान था? रेजिंग मतलब कॉन्टिन्यूसली वायलेटिंग, यानी लगातार बढ़ता हुआ, और भी ज्यादा उग्र हो रहा है, और भी तेज हो रहा है। रेजिंग आउटसाइड, बाहर, and I was alone at home. ये जो है हमारे ऑथर विश्वजीत दास जी, वो क्या बता रहे हैं कि there was a bitter storm, एकदम तेज तूफान चल रहा था, है ना, रेजिंग बढ़ता हुआ, आउटसाइड बाहर, घर से बाहर, एंड और I was alone, मैं अकेला था। अलोन मतलब अकेला, कहाँ पर? एट होम यानी कि घर पर, और मैं घर पर अकेला था और बाहर क्या हो रहा था? बहुत ही तेज तूफान चल रहा था, ठीक है। अब वो क्या बता रहे हैं? इन नॉर्मल सर्कमस्टेंसेस, मतलब जो आम हालात जो होते हैं नॉर्मल परिस्थितियों में, समवन वुड हैव बीन, कोई शायद होता, देयर मतलब वहां पर, विद मी मेरे साथ। अगर आम परिस्थिति होती है, तूफान वगैरह कुछ नहीं होता, बादल नहीं गरज रहे होते, बिजली नहीं चमक रही होती, जो नॉर्मल परिस्थिति होती, तो someone would have been there with me, तो कोई शायद होता मेरे साथ। Because uh, क्योंकि our house is situated on the outskirts of the town, क्योंकि हमारा जो घर है वो सिचुएटेड है, वो बसा हुआ है कहाँ पर? ऑन द आउटस्कर्ट्स मतलब होता है दूर दराज के इलाकों में, ऑफ द टाउन यानी टाउन मतलब गांव, जो गांव का जो एकदम आखिरी छोर होता है, दूर दराज का जो इलाका होता है, वहां पर मेरा घर है, ठीक है, एकदम अलग सलग बिल्कुल, वहां आसपास कोई घर नहीं है ना। एंड और the nearest neighbour is at least half a kilometre away, और जो मेरा सबसे पड़ोसी जो घर है मेरे घर से करीब का, वो भी लगभग एटलीस्ट लगभग हाफ अ किलोमीटर अवे, लगभग आधा किलोमीटर दूर है, कम से कम आधा किलोमीटर दूर है मेरे सबसे पास का घर। इतने मतलब एकदम अलग सलग दूर दराज के इलाके में हमारा घर है, गांव से बिल्कुल कटा हुआ है, ठीक है। हावेवर, हालांकि things were not quite normal that day, हालांकि जो चीजें थी उस दिन वर uh, नॉट, वो नहीं थी, क्वाइट नॉर्मल मतलब काफ़ी आसान नहीं थी, सामान्य नहीं थी उस दिन जो चीज़ें थी, जो हालात थे, परिस्थितियाँ, है ना। एक तो हमारा घर वैसे भी एकदम अलग सलग बसा हुआ है, आउटस्कर्ट्स में, दूर दराज के इलाकों में है गांव से, और बहुत ज़्यादा तूफान भी आ रहा था, तो इसलिए, और जो सबसे पास का जो घर है वो भी लगभग आधा किलोमीटर दूर है मेरे घर से, और तूफान का समय था, इसलिए कोई मेरे साथ नहीं था। अगर नॉर्मल कंडीशन होती तो शायद कोई मेरे साथ होता भी, ठीक है।
और फिर क्या बता रहे हैं ऑथर, जो विश्व, विश्वजीत दास जी हमें क्या बता रहे हैं आगे, माय फादर, वो बताने कि मेरे जो पापा है हैड गॉन, वो गए हुए थे, कहाँ गए हुए थे, विद हिज फ्रेंड्स, अपने दोस्तों के साथ गए हुए थे। कहाँ पर, टू अ जंगल, एक जंगल में गए हुए थे। कौन सा जंगल, अबाउट 40 किलोमीटर्स अवे, वो लगभग, अबाउट मतलब लगभग 40 किलोमीटर दूर वो एक जंगल है, वहाँ पर मेरे पापा गए हुए थे विद हिज फ्रेंड्स, अपने दोस्तों के साथ, ठीक है, गए हुए थे। दैट मॉर्निंग, उस दिन सुबह क्या हुआ, we got word, we got word का मतलब हमें समाचार मिला, दैट की he had been injured by a tiger, he had been injured, उन्हें चोटिल कर दिया गया है मेरे पापा को, बाय अ टाइगर, इस टाइगर के द्वारा, है ना, एक टाइगर के द्वारा मेरे पापा को चोटिल कर दिया गया है, ऐसा उस दिन सुबह हमें समाचार मिला। गॉट वर्ड का मतलब है समाचार मिला, किसी ने कुछ बताया ये बात, ठीक है। और क्या बता पता चला, ही वॉज लाइंग, वो पड़े हुए थे, इन अ हट, एक झोपड़ी में। कौन सी झोपड़ी में, at the edge of the jungle, वो झोपड़ी जो कि एट द एज मतलब जो किनारे पे है जंगल के, जंगल के किनारे पे, जैसे यहाँ जंगल शुरुआत हो रहा है उसके स्टार्टिंग में इधर ही एक झोपड़ी हुई थी, वहाँ पर बेचारे वो लेटे हुए थे, पड़े हुए थे, ठीक है, क्योंकि वो चोटिल हो गए थे टाइगर से, ये न्यूज़ हमें पता चली, ठीक है। फिर क्या हुआ देखो, देखो, within minutes of hearing the news, यानी कुछ मिनटों के अंदर अंदर ही, ऑफ हियरिंग सुनने के, द न्यूज इस समाचार को सुनने के कुछ मिनटों के अंदर अंदर ही, my mother had left for that place. My mother had left means मेरी मम्मी निकल गई, चली गई, निकल गई फॉर दैट प्लेस, उस प्लेस के लिए, उस जगह पे जाने के लिए, है ना, जहाँ झोपड़ी में मेरे पापा लेटे हुए थे, बीमार मतलब पड़े हुए थे चोटिल, उस जगह पर जाने के लिए मम्मी तुरंत ही निकल गई, मिनटों के अंदर ही निकल गई। जैसे ही उन्होंने समाचार सुना कुछ मिनटों के अंदर ही निकल गई, ठीक है। She had wanted to take me, she had wanted वो चाहती थी, टू टेक ले जाना, मी मतलब मुझे भी, अलोंग मतलब साथ में, वो मुझे भी साथ में ले जाना चाहती थी, बट लेकिन someone had to remain at home, लेकिन किसी को तो हैड टू रिमेन मतलब रहना पड़ता, एट होम घर पर, क्यों, टू रिसीव, रिसीव करने के लिए हर ब्रदर, उनके भाई को, उनके भाई आने वाले थे, उन्हें रिसीव करने के लिए किसी को तो घर में होना पड़ता है ना। इन केस ही केम, अगर वो, इन केस ही केम का मतलब अगर वो आए तो, अगर ऐसी परिस्थिति बनी कि वो अगर आ जाए, आने वाले थे, अगर वो आए तो घर में उन्हें रिसीव करने के लिए किसी को तो रहना पड़ता है ना, इसलिए वो शायद हमें नहीं ले गई। She wanted to take me along, मुझे ले जाना तो चाहती थी, but someone had to remain at home, किसी को तो घर में रहना पड़ता, to, to receive her brother in case he came, उनके, अ, भाई को रिसीव करने के लिए अगर वो आए तो, अगर वो आ जाते तो, है कि नहीं। ही वॉज ड्राइविंग, ही किसको बोला बेटा, हिज हर ब्रदर, मतलब हमारे, अ, ये जो ऑथर के मामा है ना, उनके मम्मी के भाई मतलब ऑथर के मामा है, है ना। तो he was driving all the way from Delhi, वो डायरेक्टली दिल्ली से आ रहे थे, जस्ट टू सी हर, उन्हें उनसे मिलने के लिए, मतलब अपनी बहन से मिलने के लिए, मतलब मेरी मम्मी से मिलने के लिए वो डायरेक्टली दिल्ली से आ रहे थे, ठीक है, स्पेशली मिलने के लिए, ठीक है।
बिफोर she left, इससे पहले कि वो निकल जाए, मेरी माँ निकलने से पहले, बिफोर मतलब पहले, she left, वो जब निकली उससे पहले मेरी मम्मी ने मेरे पापा की तलाश में जब निकली उस झोपड़ी में जाने के लिए, उस प्लेस के लिए, तो उससे पहले my mother had told me, मेरी मम्मा ने, मम्मा ने मुझे बता के रखा था, मेरी मदर ने, at least a dozen times, at least मतलब कम से कम एक दर्जन बार, लगभग बारह बार मुझे बताया था। क्या बताया था? Not to open the door to stranger. Not to open मतलब नहीं खोलना, द डोर दरवाजा, किसके लिए? टू स्ट्रेंजर्स मतलब अजनबियों के लिए, है ना, ऐसे लोगों के लिए जिनको आप पहचानते नहीं, उनके लिए दरवाजा बिल्कुल मत खोलना। लगभग दर्जनों बार मुझे, एक दर्जन बार, लगभग बारह बार मुझे बताई थी मेरी मम्मी ने कि भैया किसी अजनबी के लिए दरवाजा मत खोलना, क्योंकि तुम अकेले हो घर में, तुम्हारे पापा बाहर उधर चालीस किलोमीटर दूर जंगल में चोटिल पड़े हैं, एक टाइगर ने अटैक कर दिया और मैं भी उन्हें देखने के लिए वहीं पर जा रही हूँ, तुम अकेले हो, ठीक है, तो बिल्कुल भी किसी अजनबी के लिए दरवाजा मत खोलना है। ये बात निकलने से पहले मेरी मम्मी ने मुझे बताई, ऐसा ऑथर हमें कह रहे हैं। And normally I never would have, और नॉर्मली वैसे भी मैं ये काम नहीं करता था, अजनबी लोगों के लिए दरवाजा मैं नहीं खोलता था। The day had dragged on, the day had dragged on का मतलब है दिन जैसे तैसे बीता। And the night had appeared, और रात आ गई, रात का समय हो गया। और and the night had appeared never ending, और जो रात थी वह कैसी अपीयर मतलब लग रही थी, नेवर एंडिंग लग रही थी, ठीक है। रात का समय तो ऐसा लग रहा था कि बीत ही नहीं रहा है, है ना, बड़ी भारी जा रही थी रात, दिन तो जैसे तैसे बीत गया, dragged on. And the night had appeared never ending, क्योंकि रात नेवर एंडिंग लग रही थी, ऐसा लग रहा था खत्म होगी कि नहीं। Specially after the storm broke, specially कब, जब ये स्टॉर्म, ये तूफान जब छूटा ना, तूफान छूटा, ब्रोक का मतलब वही, जब तूफान चालू हुआ तो उसके बाद से तो ऐसा लग रहा था ये रात कब कब बीतेगी, है ना। द विंड हाउल्ड ईरिली, और जो हवाएँ थी ना वो हाउल्ड मतलब चल रही थी, ईरिली मतलब बड़ी तेजी से। देखो strong wind blew with a frightening sound, एकदम डरावनी आवाजों के साथ, सर सर की आवाजों के साथ हवा बह रही थी, चल रही थी। फ्लैशेस ऑफ लाइटनिंग, फ्लैशेस का मतलब होता है रोशनी, चमक, किसकी, ऑफ मतलब की, किसकी, लाइटनिंग यानी बिजली की, जो बिजली कड़कती ना उसकी जो चमक थी ना, स्वेप्ट द स्काई, वो छा गई थी पूरे आसमान में। And the thunder was deafening, और जो थंडर था, थंडर मतलब बादल के गरजने की जो आवाज है, गड़गड़ाहट है, वॉज वो थी, क्या थी, डेफनिंग मतलब बहरा कर देने लायक की थी, बहुत ज्यादा तेज थी, ठीक है, सही है, समझ में आ गई लाइन, है ना। ये वेदर को बता रहा है कैसा एटमॉस्फेयर था। Flashes of lightning swept the sky, जो रोशनी थी लाइटनिंग की, बिजली कड़कने के बाद जो रोशनी होती, स्वेप्ट द स्काई, ऊपर आसमान में छा जाती थी। And the thunder was deafening, और जो बादल की गड़गड़ाहट थी वो क्या थी, बहरा कर देने लायक की थी, डेफनिंग थी, अगर कोई उसे सुन ले तो बहरा हो जाए, इतनी तेज थी, ठीक है।
फिर क्या हुआ? I just could not sleep, मैं बिल्कुल भी नहीं सो पाया, है ना। I just could not sleep का मतलब मैं बिल्कुल सो ही नहीं पाया, I could not even sleep, ये मतलब है इसका, ठीक है। अगेन एंड अगेन, बार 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 बार, आई चेक्ड, मैं चेक करता था, टू सी, ये देखने के लिए, if all the windows and doors had been bolted properly. I checked to see, मैं चेक करता है देखने के लिए कि इफ, कि क्या ऑल द विंडोज, सारे के सारे खिड़कियां और दरवाजे, हैड बीन बोल्टेड, क्या वो लॉक किए गए थे प्रॉपरली, अच्छी तरह से। बोल्टेड का मतलब है लॉक्ड, यानी कि जब कुंडी लगा देते हैं ना हम दरवाजे की, तो उसको बोलते हैं बोल्ट कर देना, ठीक है। तो ये बात मैं बार बार चेक करता था क्योंकि मैं अकेला था घर में, डरा हुआ था, तूफान था बाहर, और मम्मी भी नहीं थी, पापा भी नहीं थे, ठीक है, इसलिए मैं ये चीज़ कर रहा था, मुझे नींद भी नहीं आ रही थी और बार बार मैं क्या कर रहा था, चेक कर रहा था कि दरवाजा और खिड़की अच्छे से बंद है या नहीं, ठीक है। देन फिर क्या हुआ, टुवर्ड्स मिडनाइट, मतलब आधी रात के, आधी रात तक तो आई हर्ड, टुवर्ड्स मिडनाइट का मतलब है लगभग आधी रात को, आई हर्ड मैंने सुना, देन और फिर टुवर्ड्स मिडनाइट मतलब लगभग आधी रात को, आई हर्ड मैंने सुना, अ जेंटल नॉक, नॉक मतलब एक आ, थोड़ी सी, जेंटल का मतलब है धीमी सी, नॉक मतलब खटखट की आवाज, ऑन द डोर दरवाजे पे, दरवाजे पे मैंने कुछ खटखट की आवाज ऐसे सुनी, ठीक है। आई रैन, मैं भागा, टू ओपन इट, खोलने के लिए इसे, इट मतलब इस दरवाजे को खोलने के लिए भागा, थिंकिंग दैट, सोचते हुए कि it could be my uncle, ये मेरे अंकल हो सकते हैं, मेरे मामा हो सकते हैं, सोचते हुए। अलोंग द वे, और रास्ते में जब मैं भाग रहा था दरवाजा खोलने के लिए जा रहा था, अलोंग द वे रास्ते में, हावेवर हालांकि, आई रिमेंबर्ड मुझे याद आया, माय मदर्स वार्निंग, मेरी मम्मी की जो वार्निंग थी वो मुझे याद आ गई, ठीक है। रास्ते में जैसे मैं खोलने के लिए जा ही रहा था, मेरे मामा आ गए हो ये सोचकर, तभी मेरी मम्मी की वार्निंग मुझे याद आ गई, इसलिए मैंने दरवाजा खोला नहीं, मैंने अंदर से ही मैंने चिल्ला के क्या कहा, आई कॉल्ड आउट, मैंने बुलाया, अंदर से आवाज लगाई, कॉल आउट का मतलब आवाज लगाना, मैंने आवाज लगाई, क्या बोला मैंने, हु इज देयर, कौन है वहां पर। The voice of an old man answered me, एक बूढ़े व्यक्ति की आवाज ने, वॉइस ने मुझे जवाब दिया। क्या बोला उस बूढ़े व्यक्ति ने, ओपन अप सन, खोलो बेटा, ही सेड, उसने कहा खोलो बेटा, इट इज क्रूअल, ये बड़ा बुरा है, ये बड़ा गलत है, क्रूअल है, क्रूरता है, टू लेट एनीवन स्टे, किसी को रोके रखना, आउट बाहर, on a night like this, ऐसी रात पर, on a night like this मतलब ऐसी रात पर किसी को बाहर इंतजार करवाना, स्टे मतलब रोके रखना, बड़ी क्रूअल बात है, जल्दी दरवाजा खोल दो बेटा, ऐसा वो कह रहे हैं। फिर क्या कह रहे हैं, I am just a poor old man, मैं केवल एक गरीब बूढ़ा आदमी हूं, ओपन अप, खोलो बेटा, ओपन अप मतलब खोलो दरवाजा, I will do you no harm, मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा, ऐसा वो जो बूढ़े व्यक्ति दरवाजा खटखटा रहे थे वो कह रहे हैं, ठीक है ना, है ना, ठीक है। क्या बोल रहे हैं, ओपन अप, खोलो बेटा, He said, उन्होंने कहा, और क्या कह रहे हैं, it is cruel to let anyone stay out, ये बड़ा गलत होगा, निर्दयता वाली बात होगी, टू लेट एनीवन स्टे, किसी को रुक, रोक के रखना, आउट मतलब बाहर, इंतजार कराना, on a night like this, ऐसी रात पर। I am just a poor old man, मैं एक गरीब बूढ़ा आदमी हूँ, ओपन अप, खोलो बेटा, I will do you no harm, मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा, ठीक है। ये बात वो बूढ़े आदमी दरवाजे के बाहर से कह रहे हैं। एंड इंडीड, और ऑथर कह, ऑथर कह रहे हैं एंड इंडीड, हाँ और सही बात भी है, it would have been cruel, ये बड़ा बुरा होता, क्रूअल होता, निर्दयता वाली बात होती, to let him remain outside, कि उन्हें बाहर ही रहने देना क्या होता, बड़ी बुरी बात होती, क्रूअल बात होती, क्योंकि वो बूढ़े व्यक्ति थे, है ना, गरीब भी थे, ठीक है, और इतनी तूफान की रात में उन्हें बाहर रोके रखना ये क्या था, क्रूअल होता, बड़ा बुरा होता करके, ऐसा ऑथर सोच रहे हैं। इसलिए उन्होंने क्या किया, ऑथर बता रहे हैं I open the door, author कह रहे हैं कि मैंने खोल दिया दरवाजा, एंड और एज ही स्टेप्ड इन, देखो ये बूढ़े आदमी बाहर है, ठीक है, ऑथर ने दरवाजा खोल दिया उनकी बात सुनकर, और ऑथर क्या बता रहे हैं, एज जैसे ही ही स्टेप्ड इन, जैसे स्टेप इन का मतलब होता है अंदर कदम रखना, जैसे ही उन्होंने अंदर कदम रखा कमरे के, है ना, हॉल के, I heard, तब मैंने सुना द क्लॉक, घड़ी को सुना, इन द हॉलवे, हॉलवे का मतलब है हॉल, हॉल में जो घड़ी लगी थी वहां पर उसकी आवाज को मैंने सुना। I heard the clock, मैंने घड़ी को सुना, कौन सी घड़ी को, इन द हॉलवे, जो हॉलवे में लगी हुई है, हॉल में लगी हुई थी, उस घड़ी को सुना। क्या करते हुए सुना, स्ट्राइक मतलब बजते हुए सुना, ट्वेल्व टाइम्स, बारह बार घड़ी को बजते हुए मैंने सुना, टन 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 टन, बारह बार बजी मतलब बारह बज गए घड़ी में, ठीक है। In the stillness of the room, उस रूम की, कमरे की शांति में, स्टीलनेस में, खामोशी में, it reverberated all around. It मतलब ये जो आवाज थी, बारह बार जो घंटी बजी, स्ट्राइक हुई, अलार्म जो घड़ी हॉलवे की, उसकी जो आवाज थी उसको बोला इट। इट रिवर्बरेटेड मतलब ये गूंज रही थी, ये गूंजी, ऑल अराउंड मतलब आसपास, वो गूंजी, क्योंकि हॉल में क्या थी, शांति थी, है ना, अंदर कमरे में, तो वहां पर ये गूंज रही थी आवाज घड़ी की। द ओल्ड मैन, तब जैसे मैंने दरवाजा खोला तो द ओल्ड मैन, ये जो बूढ़े व्यक्ति थे, ये जो ओल्ड मैन आपको दिखाई दे रहे हैं, इन्होंने क्या किया, देखो क्या किया, देखो, stretched out, stretched out his hand मतलब अपना हाथ आगे बढ़ाया, एंड टचिंग और छूते हुए, मी मतलब मुझे, कहां पर, ऑन द हेड, मेरे सर पर छूते हुए, सेड, वो बोले, क्या बोले, मे द लॉर्ड, वो भगवान, हु सीज एवरीथिंग, जो सारी चीजों को देखता है, वो क्या करे, मे लुक आफ्टर यू, वो तुम्हारा ख्याल रखे, एंड ऑल दोज, और उन सबका भी, who are precious to you, जो क्या है, प्रेसियस है, टू यू मतलब तुम्हें, जो तुम्हें प्रिय है, जिन्हें तुम पसंद करते हो, उन लोगों का भी वो भगवान क्या रखे, ख्याल रखे। जैसे कि तुम्हारे पेरेंट्स है, तुम्हारे फ्रेंड है, है ना, जिनको आप पसंद करते हो, उनका भी ख्याल रखे। ये दुआ दे रहे हैं, ठीक है।
रात में उनकी हेल्प किए ऑथर ने, दरवाजा खोला, उन्हें अंदर आने दिया, तो खुश हो गए बिल्कुल, है ना। और ओल्ड मैन ने क्या किया, स्ट्रेच्ड आउट हिज हैंड, अपना हाथ आगे बढ़ाया, एंड टचिंग मी, और मुझे टच किया। ऑथर बता रहे हैं टचिंग मी, मुझे छूते हुए, ऑन द हेड, मेरे सर पर, सेड, उन्होंने क्या कहा, may the Lord who sees everything, वो भगवान जो जो सारी चीजों को देखता है वो क्या करे, लुक आफ्टर यू, तुम्हें तुम्हारी देखभाल करे, तुम्हारा ख्याल रखे, एंड ऑल दोज, और उन सबका भी, who are precious to you, जो तुम्हें पसंद है। ऐसा करके मुझे आशीर्वाद दिया, मेरे सर पे हाथ रख के उन बूढ़े व्यक्ति ने। He then set up his bundle at one corner, उसके बाद उन्होंने सेटअप मतलब अरेंज कर दिया, रख दिया अपने बंडल को, uh, जो भी सामान रहा होगा, एट वन कॉर्नर, एक कोने में, ऑफ द रूम, कमरे के, कमरे के कॉर्नर में अपना सामान बंडल उन्होंने रख दिया। And promptly laid himself down, and promptly का मतलब होता है इमीडिएटली, तुरंत ही। लेड हिमसेल्फ डाउन मतलब उन्होंने क्या कर लिया, खुद को लिटा लिया, वो लेट गए, ठीक है। कहां पर, ऑन द फ्लोर, फ्लोर के ऊपर वो लेट गए, टू स्लीप मतलब सोने के लिए, ठीक है। लेट डाउन मतलब वो लेड, लेड हिमसेल्फ डाउन मतलब उन्होंने वो लेट गए फ्लोर पर सोने के लिए, तुरंत ही आए, और क्योंकि काफी थके हुए रहे होंगे। I went to my room, मैं भी चला गया अपने रूम में, एंड फेल अस्लीप, और नींद में पड़ गया। फेल अस्लीप मतलब नींद में पड़ गया, मुझे भी नींद लग गई, नींद आ गई मुझे, ऐसा ऑथर बता रहे हैं, ठीक है, क्योंकि बारह बज चुके थे उस समय। इन द मॉर्निंग, और जब सुबह हो गई, सुबह के टाइम, व्हेन आई अवोक, जब मैं जागा, अवोक का मतलब होता है वेकअप, है ना, या गेटअप, जब मैं व्हेन आई अवोक, जब मैं जागा, जब मैं उठा, आई फाउंड, तो मैंने पाया दैट कि द फ्रंट डोर, जो सामने का दरवाजा है ना, वॉज अनबोल्टेड, वो खुला हुआ था, अनबोल्टेड था, उसकी कुंडी हटी हुई थी, खुली हुई थी। There was no sign of the old man, वहां कोई निशान नहीं था ओल्ड मैन की उपस्थिति का, ओल्ड मैन वहां पर उपस्थित नहीं थे, उनकी कोई बंडल भी नहीं दिख रहा था, वो भी कहीं दिखाई नहीं दे रहे थे, ठीक है। He had probably left while I was sleeping, he had probably left, वो शायद निकल चुके थे, जा चुके थे, वाइल जब आई वॉज स्लीपिंग, जब मैं सो रहा था, जब मैं सो रहा था उसी दौरान शायद वो निकल चुके थे, जा चुके थे। Late in the afternoon, there afternoon को दोपहर के टाइम के सुबह सुबह वो चले गए, और दोपहर के टाइम में माय मदर रिटर्न, मेरी मम्मी वापस आई। फ्रॉम हर फेस, उनके चेहरे से आई कुड सी, मैं देख पा रहा था दैट कि एवरीथिंग वाज ऑल राइट, कि सारी चीजें बिल्कुल सही थी। उनके चेहरे के एक्सप्रेशन से मुझे लगा कि भैया सब कुछ बिल्कुल ठीक है करके। शी टोल्ड मी, उन्होंने मुझे बताया मेरी मम्मी ने, ऑल सारी चीजें, that she had been through, जिससे वो गुजरी, द नाइट बिफोर, एक रात पहले, यानी पिछली रात जो भी जिन हालातों से वो गुजरी वो उन्होंने मुझे बताया। देखो लिखा है ना, शी टोल्ड मी, उन्होंने मुझे बताया मेरी मम्मी ने, ऑल वो सारी चीजें, that she had been through, जिससे वो गुजरी, द नाइट बिफोर, एक रात पहले जिन हालातों का उन्होंने सामना किया उसके बारे में मेरी मम्मी ने सारी चीजें मुझे बताई। When I reached the hut, mummy मुझे बता रही, क्या बता रही, यहाँ से बोलना शुरू कर रही है ऑथर की मम्मी, उन्हें बता रही है ऑथर को, यहाँ से देखो इन्वर्टेड कॉमा से बोल रही है और अगली स्लाइड में ये यहाँ तक उनकी मम्मी कुछ बोल रही है, क्या बोल रही है अभी पता चलेगा, ठीक है, क्या बोल रही है देखो क्या बोल रही, एक दिन पहले ही मम्मी निकल गई थी ना ऑथर की, ठीक है। व्हेन आई, जब मैं रीच्ड पहुँची, द हट मतलब झोपड़ी में, जब मैं आप तुम्हारे पापा को बेटा ढूँढने ढूंढते हुए झोपड़ी तक पहुँची ना, तो आई फाउंड कि मैंने पाया दैट कि your father was in bad shape, कि आपके पापा क्या थे, इन अ बैड शेप में थे, मतलब बहुत बुरी हालातों में थे, उनकी कंडीशन बहुत खराब थी। He was sinking, he was sinking का मतलब ही वॉज बिकमिंग वीकर, वो समय के साथ कमजोर होते चले जा रहे थे। ही वॉज सिंकिंग मतलब ही वॉज बिकमिंग वीकर, वो बहुत कमजोर होते चले जा रहे थे। I took him to the nearest hospital, मैं ले गई उन्हें, कहाँ ले गई, टू द नियरेस्ट हॉस्पिटल मतलब सबसे करीब में जो हॉस्पिटल था वहाँ ले गई। एंड द डॉक्टर्स देयर, और जो डॉक्टर थे वहाँ के ना, डिड देयर बेस्ट, उन्होंने अपना बेस्ट किया, मतलब उन्होंने अपना जो भी बेस्ट ट्रीटमेंट कर सकते थे वो उन्होंने किया। बट टुवर्ड्स इवनिंग, लेकिन शाम होते तक वी गिव अप होप, हमने उम्मीद खो चुकी थी। गिव अप मतलब खो देना, हार जाना, हम उम्मीद हार चुके थे, हमारी उम्मीदें खत्म हो चुकी थी, हमें ऐसा लग रहा था कि अब तुम्हारे पापा तो बेटा ठीक नहीं हो पाएँगे, ऐसा मम्मी बता रही। फिर आगे क्या बता रही ऑथर की मम्मी उन्हें, it was now up to your father, अब तुम्हारे पापा के ऊपर ही था ये सारी चीजें, टू रिवाइव हिमसेल्फ, कि वो खुद को ठीक करे, है ना, to help himself recover. It was now up to your father, अब तुम्हारे पापा के ऊपर ही थी सारी चीजें, टू रिवाइव हिमसेल्फ, कि वो खुद को ठीक करें, है ना। No one could help him, कोई उनकी मदद नहीं कर सकता था, है ना। तुम्हारे पापा ही अब खुद को जैसे भी अब वो बच पा रहे हैं या नहीं बच पा रहे, उन्हीं के ऊपर निर्भर था। No one could help him, कोई उनकी मदद नहीं कर पाया। देन सडनली, फिर अचानक से, life seemed to surge through him, ऐसा लगा कि जिंदगी जो लाइफ है, है ना, जो चेतना है, जो लाइफ है, सीम्ड ऐसी लगी मानो टू सर्ज थ्रू हिम, उनके अंदर आ रही हो। देखो समझना इसका मतलब, suddenly he seemed to be coming alive, ऐसा लग रहा था उनमें जीवन आ रहा है, उनमें उनमें जान आ रही है, ऐसा लग रहा था, क्योंकि वो एकदम बेहोशी की हालत में थे। तो सडनली ऐसा लगा कि उनके उनमें क्या आ रही है, जान आ रही है, लाइफ उनके अंदर आ रही है। इन अ मिनट, और एक मिनट के अंदर ही वी कुड सी, हम देख पाए, the blood come into his face, उनके चेहरे पर ब्लड का फ्लो हो रहा था, मतलब उनके चेहरे में कुछ अच्छे एक्सप्रेशन दिख रहे थे, है ना। उनका चेहरा पहले मुरझा गया था पूरी तरीके से, ब्लड का फ्लो खत्म हो गया था, लेकिन इन अ मिनट, एक मिनट के अंदर ही वी कुड सी, हम ये देख पाए, द ब्लड कम, कि ब्लड क्या था, वी कुड सी, हम देख पाए ब्लड को, कम मतलब आते हुए, कम मतलब आते हुए, कहां पर, इनटू हिज फेस, उनके चेहरे पर ब्लड आ रहा था, ब्लड का फ्लो हो रहा था। एंड और हिज ब्रीदिंग, और उनकी जो सांस थी, ब्रीदिंग सांस लेने की जो ये जो ब्रीदिंग थी बिके बिकम हो गई, क्या हो गई, मोर रिलैक्स्ड। उनकी जो ब्रीदिंग थी, जो सांस वो ले रहे थे, वो भी थोड़ी सी रिलैक्स हो गई, है ना, अब अच्छे से सांस ले पा रहे थे, है ना। It was like a miracle, ये क्या था, it was like a miracle, ये कोई चमत्कार के जैसा था कि अचानक उनके अंदर क्या हो गया, ब्लड का फ्लो बॉडी में आ गया, लाइफ ऐसा लग रहा था उनके अंदर आ रही है, अब वो उनके अंदर चेतना आ रही थी, है ना। आ, और फिर क्या हुआ, blood come into his face, we could see, हम ये देख पाए कि जो खून था वो आया, आया आ रहा था इनटू हिज प्लेस, उनके चेहरे पर फ्लो हो रहा था। और his breathing become more relaxed, और उनकी जो ब्रीदिंग थी, जो सांस ले रहे थे वो वो काफ़ी रिलैक्स तरीके से ले रहे थे, ठीक है, अच्छी तरह से ले रहे थे। It was like a miracle, ये क्या था, एक चमत्कार के जैसा था। एंड आई रिमेंबर, और मुझे याद है, एंड आई रिमेंबर का मतलब मुझे याद है, मैं याद कर सकती हूँ एग्जैक्टली व्हेन इट हैपन, कि एग्जैक्टली कब ऐसा हुआ कि अचानक से उनके अंदर प्राण आ गए, ऐसा कब हुआ, अचानक से उनकी स्थिति अच्छी होने लगी, उनकी कंडीशन सुधरने लगी। एंड आई रिमेंबर, और मुझे याद है एग्जैक्टली व्हेन इट हैपेंड, ऐसा कब हुआ। फिर वो कुछ कह ही रही है, तभी ऑथर उनको टोकते हैं, उनको इंटरप्ट करते हैं और आगे क्या कह रहे हैं, आई न्यू, मैं जानता हूं, आई न्यू, मैं जानता हूं, exactly what she was going to say, exactly वही जो <clears throat> ऑथर क्या बता रहे हैं, हमें बता रहे हैं, हमें क्या बता रहे हैं, आई न्यू, मैं जानता था, मैं जानता था exactly what she was going to say, कि एकदम वो चीज, व्हाट जो she was going to say, वो जो कहने वाली थी ना, आई न्यू, आई न्यू, मैं जानता था, मैं जानता था, ऐसा ऑथर हमें बता रहे हैं। इवन बिफोर शी सेड, इससे पहले कि वो कहती, said it, even before she had said it, इससे पहले कि वो ये कहती, वो कह पाई, मैंने ही कह दिया, ऑथर ने ही कह दिया, क्या कह दिया, for the clock struck twelve time, जब घड़ी बजी बारह बार, यानी कि जब घड़ी में बारह बजे तब ऐसा हुआ होगा, ऐसा ऑथर बता कह रहे हैं। ऑथर पहले ही समझ गए कि ऐसा कब हुआ होगा। और बारह कब बजे थे बेटा, कब घड़ी में बारह बार घड़ी टन टन की आवाज आई थी, जैसे ही उस बूढ़े व्यक्ति ने कमरे के अंदर प्रवेश किया था हॉल में, वैसे ही बारह बार घंटी बजी थी और उसी समय उनके पिताजी की भी कंडीशन ठीक होने लगी थी, क्योंकि उन व्यक्ति ने तुरंत ही उन्हें आशीर्वाद दे दिया था ऑथर को, है ना। क्या आशीर्वाद दिया था बेटा, देखो यहाँ पर लिखा हुआ है, आ, यहाँ पर, हम्म, हाँ देखो ये आशीर्वाद दिया था, देखो क्या, may the Lord who sees everything, वो भगवान जो सारी चीजों को देखता है वो क्या करे, लुक आफ्टर यू, तुम्हारी देखभाल करे, एंड ऑल दोज, और उन सबकी भी, who are precious to you, जिन्हें जो क्या है तुम्हारे प्रिय है, जिन्हें तुम पसंद करते हो। ये आशीर्वाद दिया था और ये आशीर्वाद का ही कमाल था बेटा कि जैसे ही उन्होंने अंदर कदम रखा उसी समय उनके पिताजी की भी तबीयत ठीक होने लगी। ठीक है, तो कैसी लगी स्टोरी मुझे प्लीज कमेंट करके जरूर बताना। ठीक है, thank you very much my dear student.